हाई गाईज असलाम अलेकूम विलकम और विलकम बैक टो मैं चैनल स्मॉल टान कोडी और मैं हुरुक सार्स हो गाईज आज के इस वीडियो में मैं अपके लिए लेकर आई हूँ 5 बेस्ट शैंपूज फॉर दिस मांसून सीजन क्योंकि मांसून में बालों की जढ़ने की समस्यात बहुत जादा गामन हो जाती है गाईज काफे सारे लोग स्कू जो सबसे पहला शैंपू मैं आपके साथ शियर करने वाली हूँ वह है यह लिग्रिम की नियुली लॉंस जिसका नाम है पतुवा एंड केरेटेन स्मूधनिंग शैंपू गाइस यह जो है ना वो इस पेसली ड्राइ एंड रॉफ एंड डैमेज हैर्स के लिए ही है गाइस और यह उनका कहना है कि उन्होंने एमजॉन के रेन फॉरेष्ट से धून कर निकाला है पतुवा को और यह जो पतुवा है इसके अंदर 9 amino acid जो है वो मौजूद है इसका मतलब यह है कि यह enriched है प्रोटीन से एंड इसके साथ केरेटेन भी है जो कि बालों को soft and smooth बनाने में काफी ज़ए help करता है साथी scalp को साफ करने में काफी जादा मदद करता है क्योंकि जो main problem हो हमेरी scalp से ही आती है मतलब जो oil होता है जो dust होता है जो sun का damage होता है वो scalp पे ही होता है guys तो यह scalp को काफी अच्छे से साफ करता है अगर हम लोग oiling करते हैं तो कहीं कहीं बार क्या होता है कि जादा oily scalp होने के वज़ा से जो dust particles है वो जादा catch करते हैं वहाँ पे एंड उसके बाद काफी जादा problem होती है तो यह product जो है उसी के लिए है और इनका कहना है कि यह first wash में ही आपको result देगा guys सच बोलू तो first wash में ही मेरे बाल जो है थोड़े से wavy type के है और अब देख सकते है फुल स्ट्रेट नहीं है तो इसलिगे मुझे ना हमेशा यह problem होती है कि मुझे बाल हमेशा rough and dry लगते है मेरे तो मैंने इसको try out किया और first wash में ही मुझे काफी जादा पसंद आया 200 ml की यह product की quantity है guys और इसकी price is 400 रूपीज बट यह हमेशा पको discount में मिल जाता है I guess यह आपक इसलफेट फ्री है mineral oil फ्री है and हर तरीके से यह chemical free product एक क्लेमिन का यह भी है कि यह बालों को 10x keratin smoothing effect देता है तो मुझे असा नहीं लगता है कि 10x smoothing effect देता है बट हाँ यह work करता है बालों को smooth बनाता है तो अगर आपको अच्छा शांपू ढूंड रहे हैं जो कि बालों आपको अच्छा से soft करे manageable बनाए तो आप इसको ले सकते हैं आपके साथ shampoo share करने वाली हूँ वह है Plump का यह milk and peptide strength shine shampoo guys यह shampoo मैंने काफी बार try out करके रखा है और गाइस यह जो शांपू है ना यह उन लोगों के लिए जिनके बाल काफ़दा rough dry and damage हो जाते है इस पेसलिए जिन आपको 270-260 रूपीज में इसली मिल जाता है आपको काफी सारे website में like amazon, pipcard, nika, purple काफी सारे website में यह आपको मिल जाता है इसमेल भी बहुत जादा अच्छा है बहुत अच्छा foam create करता बहुत अच्छा leather करता है आपके बालों को अच्छे से यह साफ करता है guys and इसके अंदर जो है वो peptide है so जो यह peptide होता है वो एक protein का और जो है वो blocker का का मतलब कि कि हमारे बालों के अंदर fiber होता अइसी युदिफे एक ब्लॉकर के तरह जिसे की fiber नहीं तूडते है और protein को लोस का जाता है और हमारे बाल रफ एंड़ नहीं होता है यह बहुत ही अच्छा यह जो काफी अच्छा प्रोड़क्त है अगर आप चाहे तो ठ्राइओट कर सकते हैं मुझे तो काफी जादा पसंद आया है तो डिफिनेटली मैं आपको इसको रिकमेंड कर सकती है यह जो मैं आपके साथ शैंपू शेयर करने वाली हूँ वह है ब्रैंड जॉइकी और यह काफी जाद पॉपुलर ब्रैंड है क्योंकि यह काफी अफॉर्ड़बल रेंज में अपने सारे प्रोड़क्त जो है वह लॉँच करते हैं प्रोड़क्त लेकर आते हैं और यह जो प् जो की एक रुपए में आपको पंसार के दुकान मीजली मिल जाएगी आप उसको भी ट्राइ आउट करके देख सकते हो मैंने यह वला साइज लिया था एंड काफी अफॉर्ड़बल रेंज में मुझे मिल गया था इसकी जो प्राइज है गाइस वह है 399 रुपीज 400 रुप क्योंकि वह काफी जादा अच्छा मैंना जाता है बालो के लिए बालो को घहना करता है ब्लैक करता है बालो में बॉल्यूम देता है काला बनाता है बालो को तो और शाइन भी बहुत अच्छे से बनाता है बालो में इसके अलवा यह स्कैल्प को भी काफी अच्छे से साफ क अगर आपको बैक्टेरियल इंफेक्शन है तो शाप के अन्दर तो भी यह दूर करता है और गाइस इसके अंदर जो ब्लक ग्राप्स डाल गया है वह ब्लड सर्कूलेशन का बहुत अच्छे से काम करता है और बालो को प्रोवाइड करता और जो स्ट्रान्ड रहता है उसको स स्मूधिंग प्रोवाइड करता है तो अलवर बोलू तो यह प्रोड़क्ट बहुत अच्छा है और इसकी बेस्ट पार्ट में बताऊं कि इसके अंदर कोई भी पारवीन सलफेड मिन्राल ओयल कुछ भी नहीं है सो यह बहुत ही जादा अंडर रेटेड एक ब्रैंड है गाईज बट मैं बोलूं कि प्रोड़क्ट बहुत अच्छा बहुत अच्छा से लेजर क्रियेट करता है बहुत अच्छे बालो को साफ करता है अगर आपको अफॉरडबल व्रेंज में धून रहे हैं शैंपू तो करके देख सकते हैं और मेरे तरफ से हाली रिकमेंड इसके बाद जो मैं अपके साथ शैंपू शेयर करने वाली हूं वो है यह वाला शैंपू गाईज एंड यह मैंने रिसेंटली में ही लिया हैं दो तीन बारी यूस किया बट मुझे यह काफी जाद अच्छा लगा और इ के अंधर इंग्रियर्ट है इसके अंदर अदर और प्रेगरंज नहीं डाला गया कोई ऑर्ट इंफ्रमें्टरीं शीक ब्रपेटी में होता है तो आपके स्कैल्प में किसी तरह का कोई यह स्था जाला इसका कई प्रक्सिन और रोकेगा 1 के अंदर D-Panthenol भी डाला गया है और यह जो D-Panthenol होता नहीं बिसिकली यह B6 होता है जो की बालो के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है बालो को स्ट्रेंथ प्रोइड करता है प्रोटीन का काम करता है और बालो को बहुत ही जादा बाउंसी बनाता है तो बिसिकली बोला जाता अब इसकी जो डिसकाउंटे प्राइज है वो 278 रूपीज है तो डिफिनिटल आप इसको ट्राइ आउट करके देख सकते है यह भी अच्छा प्रोड़क्त है लेधर बहुत अच्छा क्रियेट करता है और आप इसको ट्राय आउट करके देख सकते है लास्ट शैंप और इस ब्राइंट चाहर नाम है को समेटिक आंड यह बहुत सारै शैंपू बनाते है यह जो शैंपू है वह है आगंज आंच वी प्लोटे темпер अ स्ट्रेंथ आप को यह प्रोवाईट करता है यह जंटल मसाज करता है पराब इसके स्मेल भी काफे जादा, यूनो लाइट है बत बहुत जादा अच्छी है, फ्रेग्रेंस इसकी हेवी वाली नहीं है, और ये जंटी आपके नरिश्मेंट प्राइड करता है, बालों को स्मूध भी करता है, सौफ्ट भी करता है, तो ये भी मस्ट्राइ प्रोड़क्ट ह इसकी जो अगर मैं प्राइस की बारे में बात करो तो ये आपको 280 रुपीज में इसली मिल जाएगा 250 ग्राम के इसकी प्रोड़क्ट की कोईंटिटी है, सो इसका भी मैं लिंक निजी दिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो गाइस ये ता मेरा लाश श्याम्पू अना होब कि आ आपके साथ इन सारे को शेयर करी हूँ अगर आपको इनमें से कोई भी लेना है बाइ करना चाहते है तो सबका वाइं लिंक मैं इस दिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी सो दिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर ले और ये था अज का मेरा वीडियो आज का मेरा को पसंद है पसंद है तो डोंट फगेट तो लाइक शेर अन सब्सक्राइब तो मैं चैनल विकोज अगर अगर आप चाहिए तो मुझे इस्ट्रग्राम पे भी फॉलो कर सकते है तो मैं बाती किसे चैसे प्यारे से वीडियो के साथ तब तक के लिए टिल दें टेकेड आप विस तेब लेस्ट